Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी को एक sweater design बताने वाली हूँ, जो कि मैं दो कलर के उनका यहाँ पे इस्तेमाल करूँगी, रेड एंड वाइट। और यहाँ पे मैंने सैंपल के तौर पे थोड़े से बॉर्डर बीन लिया है। आप भी बॉर्डर बनाने के बाद इस डिज़ाइन को अप्लाई करें। आप इस डिज़ाइन को गर्ल्स के स्वेटर में अप्लाई कर सकती हैं और बेबीज़ के स्वेटर में, या फिर कार्डिगन भी बना सकती हैं। कैप में भी आप टोपी वगैरह बना रही हैं तो उसमें इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकती हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस डिज़ाइन को। बॉर्डर बना लेने के बाद आपको पूरी रो, एक रो जो है सीधा सीधा बीन करके कंप्लीट कर लेना है पूरी सिलाई, और आ जाना है रॉन्ग साइड में। इस तरीके से पूरी सिलाई जो है आपको बीन करके रॉन्ग साइड आना है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से एक रो बीन करके कंप्लीट कर लेने के बाद आ जाएंगे रॉन्ग साइड में। तो रॉन्ग साइड में देखिए क्या करेंगे, पहले फंदे को स्किप करेंगे, उनको पीछे करेंगे, एक फंदा उल्टा बीनेंगे, उसके बाद दो फंदा उल्टा, दो फंदा यहाँ पे उल्टा बीन लेंगे, एक को स्किप किया है और दो फंदे उल्टे बीन लेने के बाद उनको अपनी ओर लाएंगे। और यहाँ पे इस तरीके से आप अपने मन चाहे जो भी कलर का इस्तेमाल करना चाहती हैं इस तरीके से लेंगी। और यहाँ पे एक प्लस दो, दो फंदे जो है बीन लेंगे। इस तरीके से उल्टा बीनेंगे तो राइट साइड से इस तरीके से नज़र आएगा। उसके बाद फिर हमें रेड वाले उनको छोड़ देना है और फिर उनको वाइट को पीछे करना है और यहाँ पे उल्टा बीनना है सिक्स फंदे, one two three four five and six, six फंदे। उसके बाद उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे और ये रेड वाले जो फंदे हैं उससे दो फंदे बीनेंगे। देखिए एक दो, वन एंड टू फंदे को रेड वाले कलर से बीनना है। अगेन हमें वाइट वाले उनको पीछे करना है और सिक्स फंदों का गैप देना है। One two three four five and six, उनको अपनी ओर लेकर के आना है और ये टू फंदे रेड के बीनने हैं। इसे थोड़ा सा लूज ही रखेंगे, ज़्यादा टाइट नहीं करेंगे वरना ये दो डिजाइन जो है सिकुड़ जाएंगे। तो इस वजह से वन एंड टू, टू फंदे रेड, अगेन हमें सिक्स फंदे white, one two three four five and six, उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे। उसके बाद फिर से दो फंदे रेड। इस तरीके से आपको पूरी सिलाई जो है बीन करके कंप्लीट कर लेना है। जब भी आप रेड कलर को ऐड करें तो वाइट कलर को इस साइड ज़रूर लेकर के आएँ। अब देखिए ये हो गया कंप्लीट, कुछ इस तरीके से नजर आएंगे। अब हमें क्या करना है, जो फंदे जैसे हैं बस वैसे ही और उसी कलर से बीनना है। जैसे कि पहले फंदे को हम स्किप करेंगे, उसके बाद फिर दो फंदे उल्टे, उनको पीछे और दो फंदे सीधे। तो ये रेड से बनाना है, मगर इसमें थोड़ा सा इस तरीके से ट्विस्ट दे देना है। ट्विस्ट देने के बाद फिर हमें दो फंदे रेड के बनाने हैं अगेन हमें वाइट फंदे को अपनी ओर लेकर के आना है इस तरीके से और सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five and six, उनको पीछे और रेड वाले को। तो देखिए इस तरीके से यहाँ पे इसे भी थोड़ा सा ढीला ही रखेंगे, वन एंड टू को बीनेंगे। इस तरीके से आपको ये पूरी रो जो है बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। सिक्स फंदे उल्टे, one two three four five six, red वाले उनको अपनी, ये वाइट वाले उनको पीछे करेंगे और रेड वाले उनको इस तरीके से दो फंदे सीधे, वन एंड टू। अगेन हमें वाइट वाले फंदे को लाइन लाना है और ये सिक्स फंदे बीनना है। इसी तरीके से आपको पूरी सिलाई बीन करके कंप्लीट कर लेनी है। सो फ्रेंड्स ये हो गई कंप्लीट। अब हमें क्या करना है, रॉन्ग साइड से जो फंदे हमने जैसे आगे बनाए थे बस सेम हमें रॉन्ग साइड से भी वैसे ही बना लेना है। पहले फंदे को स्किप करेंगे और ये वन एंड टू फंदे उल्टे उनको अपनी ओर लाएंगे। उसके बाद फिर इसे हम इस तरीके से हल्का सा ट्विस्ट दे देंगे दो फंदों के बीच में, दो कलर उनके बीच में, और वन एंड टू फंदे उल्टे। अगेन हमें इस ऊन को पीछे लेके जाना है और उल्टे फंदे सिक्स बीनने हैं। इस तरीके से आपको रॉन्ग साइड से कंप्लीट कर लेना है। बस सिर्फ उल्टा और सीधा भी बन, बनेगा और ये बहुत ही खूबसूरत से डिजाइन बन करके तैयार हो जाएंगे। तो इस तरीके से पूरी रो जो है कंप्लीट कर लेना है रॉन्ग साइड से भी बीन के। सो फ्रेंड्स इस तरीके से कंप्लीट हो जाने के बाद अब हमें क्या करना है, इसमें डिजाइन बनाना है। तो देख लीजिए आप कैसे बनेगा। पहले फंदे को स्किप करेंगे, दो फंदे उल्टे बीनेंगे, उनको पीछे लेके जाएंगे और ये जो है देखिए रेड वाले फंदे जहाँ से स्टार्ट किए थे इस तरीके से सिलाई को यहाँ नीचे लेकर के आएंगे। इस वाले लाइन में नहीं, उसके जस्ट साइड वाले लाइन में नीचे लेके आएंगे वाइट वाले फंदे को और इस तरीके से एक फंदे निकाल लेंगे। देखिए उसके बाद फिर हमें यहाँ पे वाइट वाले ऊन से ही एक दो, दो फंदे रेड वाले को अब यहाँ पे बंद कर देंगे और अगेन हमें यहीं पे इस तरीके से ही नीचे लेके जाएंगे और दो फंदे इसे हमें इस तरीके से निकालने हैं।
देखिए फ्रेंड्स, एक्स्ट्रा फंदे हो गए दो, एक इधर हो गए एक इधर हो गए। अब ये रेड वाले फंदे उनका यहाँ पे काम खत्म हो जा रहा है। फिर उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे और सिक्स फंदे जो हैं यहाँ पे उल्टे बीनेंगे। One two three four five and six, six फंदे उल्टे उनको पीछे लेके जाएंगे और इस तरीके से नीचे से यहाँ पे सिलाई को इन करेंगे और एक एक्स्ट्रा फंदे इस तरीके से निकालेंगे। और ये दो जो रेड वाले फंदे हैं इसे हमें वाइट कलर के ऊन से ऐसे बीन लेना है। अगेन हमें इस तरफ से भी सिलाई को इन करना है और एक्स्ट्रा फंदे निकालने हैं। इस तरीके से पूरी रो आपको बना लेनी है। एक बार और देख लीजिए, इस तरीके से सिलाई को यहाँ पे इन करेंगे और एक्स्ट्रा फंदे ऐसे निकालेंगे, फिर दो फंदे बीनेंगे। अगेन हमें वापस से यहाँ पे सिलाई को इन करना है और एक्स्ट्रा फंदे निकालने हैं इस तरीके से। फिर उनको अपनी ओर करेंगे और फिर ये one two three four five six उनको पीछे इस तरीके से हल्के हाथों से बनाना है, ज़्यादा टाइट करके नहीं बनाना है इस डिज़ाइन को। कुछ इस तरीके से बनेगा। उनको अपनी ओर लेकर के आएंगे और लास्ट के तीन फंदे उल्टे बीनेंगे। अब ये कुछ इस तरीके से नज़र आ रहे हैं। अब हमें रॉन्ग साइड से क्या करना है, उनको ऐसे लेना है सिलाई को और एक फंदे को स्किप करेंगे। दो फंदे जो ये हैं उल्टे तो हमें उल्टे ही बीनने हैं, फिर उनको अपनी ओर करना है और ये वाले फंदे जो एक्स्ट्रा बनाए हैं इसे हमें इस सिलाई में उतार लेना है इस तरीके से। उसके बाद ये दो फंदे जो सीधे बनाए हैं वो हमारे हमें सीधे ही बनाने हैं इस तरीके से। और फिर इसे वाले फंदे को भी हमें इस सिलाई में उतार लेना है। फिर उनको पीछे करेंगे और ये सिक्स फंदे जो हैं उल्टे बीनेंगे। One two three four five and six. वो वापस से उन अपनी ओर और ये जो एक्स्ट्रा फंदे हैं इसे हमें इसे उतार लेना है और ये दो फंदे उल्टे इधर से भी एक्स्ट्रा फंदे को उतार लेना है। इस तरीके से आपको पूरी सिलाई जो है बना करके कंप्लीट कर लेना है रॉन्ग साइड से। अब ये हो गया कंप्लीट। अब हमें ये जो दो फंदे एक्स्ट्रा बनाए हैं इसे अब हमें घटाना है, क्योंकि अगर ये फंदे फिर बढ़ते चले जाएंगे तो इस वजह से इसे हम कैसे घटाएंगे, तो पहले फंदे को स्किप करेंगे और ये दो फंदे तो उल्टे बीने हैं वो बीने हैंगे ही, और इस वाले फंदे को थोड़ा सीधा कर लेंगे इस तरीके से। और ये दो फंदे जो हैं उनको पीछे लेके जाएंगे और ये दो फंदे जो एक्स्ट्रा हैं और एक बीच वाले जो वाइट फंदे हैं इन दोनों को हम एक साथ ही ऐसे घटा देंगे। इधर से भी हम वही करेंगे, दो फंदों को हम इस तरीके से एक कर देंगे।
तो कुछ इस तरीके से नज़र आएगा और ये दो जो एक्स्ट्रा फंदे हैं वो घट भी जाएंगे। उसके बाद फिर उनको अपनी ओर लाना है और फिर जो गैप का आप फंदा रखी हैं उसे उल्टा बीन लेंगी इस तरीके से। अगेन हमें इसे थोड़ा ऐसे कर लेना है, उनको पीछे कर लें और उसके बाद फिर ये दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। फिर इधर से भी दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो इस तरीके से जितने भी फंदे थे आपके पास वो घट करके जितने बराबर हो, हो गए हैं। तो इसी तरीके से आपको पूरी जो सिलाई है वो आपको बना करके कंप्लीट कर लेनी है। उनको पीछे करेंगे और दो फंदों का एक करेंगे, इधर से भी दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। तो ये डिज़ाइन हो गई कंप्लीट। अब हमें क्या करना है, रॉन्ग साइड से वापस से हमें यहाँ पे जो सिक्स फंदे बीच में गैप रखे हैं उसे दो फंदे जो हैं उसे बीच वाले फंदे को रेड वाले बनाएंगे जो स्टार्टिंग से बनाना था। देख लीजिए कैसे, पहले फंदे को स्किप करेंगे, वन टू थ्री फोर। इस वाले जो एक्स्ट्रा फंदे जो वाइट वाले थे इसे भी अब हमें उल्टा ही बीन लेना है। उसके बाद वन एंड टू, टू फंदे इधर से लेंगे और टू फंदे इधर से लेंगे और फिर बीच वाले फंदे जो हैं टू फंदे को उसे हमें रेड कलर के ऊन से बीनना है। इस तरीके से देखिए, आप इसमें चाहे तो अलग कलर के भी ऊन का इस्तेमाल कर सकती हैं और इस तरीके से बीन लेंगे। देखिए इस ऊन को ऐसे ले आना था। उसके बाद फिर हमें ऊन को पीछे करेंगे और ये सिक्स फंदे बीनेंगे, one two three four five and six. Six फंदे उल्टे उनको अपनी ओर ले आइए और फिर यहाँ पे दो फंदे जो है सीधे बीनेंगे, वन एंड टू। अगेन हमें सिक्स फंदे उल्टे, जो आपने पहले स्टार्टिंग किया था सेम आपको वैसे ही बनाना है। तीन चार पाँच छः, उनको अपनी ओर, दो फंदे, वन एंड टू फंदे उल्टे, अगेन हमें उन पीछे और सिक्स फंदे सीधे, one two three four five six और एक ही एक्स्ट्रा। इस तरीके से आपको बीन लेना है। देखिए फ्रेंड्स, जो आपने यहाँ से स्टार्ट करके मैंने बताया है सेम आप अब जो है दूसरा डिजाइन बनने जा रहा है। तो आप इसी तरीके से बना लेंगी और कोई भी दिक्कत आती है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ लीजिएगा, मैं आपको आंसर करूँगी। और अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। Thanks for watching my video. Thank you.